Hello dear students, welcome my YouTube channel skill classes में। आज हम आपको देखिए पढ़ा रहे हैं reasoning की क्लासेस पे, और यहाँ पर सभी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाले हैं आपके सभी एग्जामिनेशंस के लिए, तो बहुत ध्यान से पढ़िए क्योंकि वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पढ़ रहे हैं और टॉप फाइव क्वेश्चन हम कवर कराने वाले हैं। तो टॉप फाइव क्वेश्चन पढ़िए जो बार बार एग्जामिनेशंस में आपके पूछे जाते हैं, चाहे आप UPSC हो, रेलवे बैंक से तैयारी कर रहे हो, सभी एग्जामिनेशंस के लिए वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो आप सभी क्वेश्चन पढ़ें, कोई प्रॉब्लम डाउट हो तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। हमारे चैनल पर class CBSE NCERT pattern की class 5th से लेकर नाइन्थ तक की मैथ्स पढ़ाई जाती है, तो सभी बच्चे पढ़ सकते हैं, या आपके भाई बहन हो तो उनको आप हमारे वीडियो शेयर कर दीजिए, जिससे अच्छे से मैथ्स की पूरी क्लासेस वहाँ पर पढ़ सकें। चलिए क्वेश्चन नंबर वन स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन हमसे क्या कह रहे हैं, यहाँ पर देखिए क्वेश्चन कह रहे हैं यदि E इक्वल टू फाइव दिया गया है और आगे कह रहे हैं कि P E N equal to thirty five लिखा गया हो तो बी ए टी बैट का क्या कोड होगा। आपको हम coding decoding related five question cover कराएंगे। लास्ट में वीडियो के लास्ट में एक क्वेश्चन भी आपसे पूछेंगे जिसका कमेंट में आप लोग सभी लोग आंसर जरूर दीजिएगा। तो वीडियो को लास्ट तक देखिए जिससे सभी क्वेश्चंस आपके क्लियर हो जाएं। देखिए यहाँ पर कहा गया ई इक्वल टू फाइव है, तो यहाँ पर देख लीजिए इक्वल टू फाइव दिया गया, तो ई की देखिए ई की वैल्यू जैसे ई नंबर पर आते हैं तो यहाँ पर नंबर क्या नोट करते हैं, फाइव तो होता ही है। जैसे ए की वैल्यू वन, बी की वैल्यू टू हो गई, सी की वैल्यू थ्री हो गई, डी की वैल्यू फोर हो गई और ई की वैल्यू फिफ्थ नंबर पे आता है, तो ई की वैल्यू क्या मान लेंगे यहाँ पर फाइव। अब यहाँ पर देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है, P E N equal to thirty five दिया गया है, तो P E N equal to है थर्टी फाइव। ठीक, अब ये कैसे हुआ, तो वैल्यू आपको सभी नंबर्स की लर्न होना चाहिए। तो P की वैल्यू क्या होगी, P की वैल्यू होगी सिक्सटीन, E की वैल्यू होती है फाइव और N की वैल्यू क्या होगी, यानी N की किस नंबर पे आता है, N आएगा फोर्टीन नंबर पे। तो ये डायरेक्टली आपको लेटर कौन से नंबर पे आ रहे हैं ये आपको लर्न होना चाहिए। तो P हो गया सिक्सटीन नंबर पे, E हो गया आपका फिफ्थ नंबर पे और N हो गया आपको फोर्टीन नंबर पे। देखिए क्या प्लस करने पर ये सब टोटल थर्टी फाइव हो रहा है या नहीं हो रहा है, तो आप इसमें क्या करिए, इसको प्लस कर लेते हैं। तो सिक्सटीन और फाइव प्लस करेंगे तो सिक्सटीन फाइव प्लस करेंगे तो ये हो जाएगा ट्वेंटी वन, और ट्वेंटी वन और ये फोर्टीन प्लस करिए तो ट्वेंटी वन और फोर, ट्वेंटी वन और फोर को अगर हम प्लस करते हैं तो ट्वेंटी वन और फोर्टीन, ट्वेंटी वन और फोर ये हो जाएगा ट्वेंटी फाइव और थर्टी फाइव। तो देखिए थर्टी फाइव टोटल आंसर हमारा आ रहा है, है ना। तो इसका मतलब है कि जितने भी लेटर दिए गए इन सभी नंबर्स के आपको फिर पहले लेटर नंबर लिख लेने हैं और उसके बाद फिर प्लस कर देना, दैट इज अ आंसर. चलिए बी ए टी बैट की वैल्यू इसी तरह हम लोग निकालते हैं। बी ए टी बैट में क्या वैल्यू होगी, तो बी देखिए टू नंबर पे होता है, प्लस ए होगा आपको वन नंबर पे, प्लस और टी होगा ट्वेंटी नंबर पे।
देखिए मुझे तो डायरेक्टली लर्न हो गए कि कौन से नंबर किस टेबल नंबर पे आते हैं। आप लोगों को नहीं लर्न हुए हो तो आप लोग सभी लेटर लर्न कर लीजिए कि कौन से लेटर किस नंबर पे आते हैं। तो यहाँ पर देखिए प्लस करेंगे ट्वेंटी वन, ट्वेंटी वन और ट्वेंटी टू प्लस करेंगे तो twenty three, that is a right answer. तो ट्वेंटी थ्री हमारे कौन से ऑप्शन में ए बी सी डी में, तो ए बी सी डी में B option is a right answer, that is complete. तो आपको इस तरह के क्वेश्चन करने के लिए एग्जामिनेशन में कोडिंग डिकोडिंग के आते हैं तो आ सकते हैं, तो आप इन्हें बहुत ध्यान से पढ़ें और समझें। आई होप ये क्वेश्चन नंबर वन क्लियर हो गया होगा। वीडियो पसंद आते जाएँ तो लाइक जरूर करते चलिएगा। चैनल पर नए हो अभी तक आपने सब्सक्राइब ना किया सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और आपके जो भी फ्रेंड रिलेटेड ग्रुप्स के उनको मेरे वीडियो शेयर कर दीजिए, जिससे उनकी भी हेल्प हो सके और सभी बच्चे अच्छे से पढ़ सकें। चलिए क्वेश्चन नंबर टू पे ध्यान देते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर टू पे क्या है, बी की वैल्यू टू दी गई है, E A T equal to twenty six लिखा हुआ है, तो B E D equal to B E D का क्या कोड होगा, ये आपसे क्वेश्चन पूछ रहे हैं। तो देखिए बी की वैल्यू तो टू हो गई है, है ना, और हमसे कह रहा है कि भैया E A T equal to क्या है, E A T equal to twenty six यहाँ पर कहा गया है। तो इसको भी देखते हैं कि क्या ये इसी तरह नंबर नोट करके प्लस करके इसके आंसर आ रहे हैं या नहीं आ रहे हैं। तो ई की वैल्यू क्या हो गई, ई की वैल्यू देखिए फिफ्थ नंबर पे होगा तो फिफ्थ लिख लीजिए। इसके बाद देखिए ए की वैल्यू वन होती है तो ए की वैल्यू वन लिख लीजिए, और टी की वैल्यू क्या होगी ट्वेंटी, इसको आप लिख लीजिए। तो सबको प्लस करें तो ट्वेंटी, ट्वेंटी वन और फाइव ट्वेंटी सिक्स। तो ये भी देखिए बिल्कुल सेम यही क्वेश्चन नंबर वन की तरह है। आपको भी इसी में जो यहाँ पर लेटर नंबर दिए गए इनको सबको क्या करना है प्लस। तो बी ई डी की वैल्यू आप भी इसी तरह क्या कर लीजिए, इनमें जितने नंबर दिए गए उनको प्लस कर लीजिए। तो बी की वैल्यू देखिए टू होगी, ई की वैल्यू फाइव होगी और डी की वैल्यू क्या होगी फोर। तो इनको प्लस कर लीजिए तो फाइव टू सेवन और सेवन फोर इलेवन। इलेवन कौन से ऑप्शन में आपका आ रहा है, तो इलेवन है C option, C is the right answer. तो आई होप इस तरह के सभी क्वेश्चंस आपके क्लियर हो जाएंगे, कोई डाउट्स भी नहीं होंगे, बड़े ईजिली हैं। लेकिन आने वाले क्वेश्चन नंबर थर्ड फोर्थ फिफ्थ होंगे वो थोड़े से डिफिकल्ट होंगे। तो वीडियो को लास्ट तक देखिए, सभी क्वेश्चन कवर करिए और वीडियो के लास्ट में एक क्वेश्चन भी आपसे पूछा जाएगा, उसका आंसर भी आप सभी बच्चे हमें कमेंट बॉक्स में लिख के बताएं। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्ड देखते हैं। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर थर्ड क्या कह रहे हैं, देखिए h इक्वल टू एट है, जैसे h की h किस नंबर पे आता है तो h आपका एट्थ नंबर पे होगा, तो h की वैल्यू एट हो जाएगी। और यहाँ पर कहा गया n इक्वल टू थर्टी थी, थर्टी है, तो टेन इक्वल टू क्या, क्या होगा, यानी क्या कोड होगा। तो देखिए क्या है, हमें भी इसी क्वेश्चन में प्लस करते हुए सोल्यूशन हो रहा है कि नहीं हो रहा है, तो आप क्वेश्चन को बहुत ध्यान से पढ़ें।
देखिए H E N equal to क्या है, तो यहाँ पर देखिए थर्टी दिया गया है, तो इसको देखते कैसे सोल्यूशन हुआ है। एच होगा आपका एट नंबर पे एट लिख लीजिए। इसके बाद देखिए ई हमारा है फिफ्थ नंबर, फिफ्थ लिख लीजिए। इसके बाद एन है फोर्टीन नंबर, फोर्टीन लिख लीजिए। और ये जो नंबर आए हैं एट फाइव फोर फोर्टीन, इनको ज़रा प्लस करके देखते हैं कि क्या हमारा आंसर थर्टी हो रहा है या नहीं हो रहा है। तो एट और फाइव प्लस करेंगे तो क्या होगा भाई, थर्टीन, थर्टीन और फोर प्लस करेंगे तो थर्टीन और फोर्टीन, थर्टीन फोर्टीन प्लस करेंगे तो ट्वेंटी सेवन हो रहा है। देखिए अब यहाँ पर ट्वेंटी सेवन हो रहा है और यहाँ पर आंसर आ रहा है क्या, थर्टी। तो पहली बात उसको अच्छे से चेक कर लीजिए कि क्या ये हमारा कहीं प्लस करना तो नहीं रॉन्ग हो गया। तो आपका देखिए एच होगा एट नंबर पे, ई होगा फिफ्थ नंबर पे और एन होगा फोर्टीन नंबर पे। देखिए reasoning यही कहती है कि पहले पूरी थिंकिंग करके सोच लीजिए, नंबर ठीक से लिख लीजिए, प्लस करके देखिए क्या आंसर हमारा हो रहा है या नहीं हो रहा है। तो देखिए एच तो हमें एट नंबर पे दिया गया सही है, ई हमारा फिफ्थ नंबर पे और एन की वैल्यू भी फोर्टीन नंबर पे होती है। आप इन सबको पहले प्लस करिए, एट फाइव प्लस करेंगे तो थर्टीन और थर्टीन और फोर्टीन प्लस करेंगे तो ट्वेंटी सेवन आंसर हो जाएगा, है ना। और आंसर यहाँ पे क्या आ रहा है, थर्टी आंसर आ रहा है। इसका मतलब है कि ट्वेंटी सेवन में थ्री और प्लस किए गए एक्स्ट्रा, यानी अपनी तरफ से भी इसमें प्लस करके लिखा गया है, नंबर से कोई रिलेटेड नहीं। तो ट्वेंटी सेवन तो आंसर हो रहा है, क्या आंसर हो रहा है ट्वेंटी सेवन, और ट्वेंटी सेवन में थ्री क्या किया जा रहा है और प्लस किया जा रहा है, तो हमारा आंसर क्या बन जाएगा, आंसर हमारा थर्टी हो जाएगा। यहाँ पर इतनी बात यहाँ पर ये क्वेश्चंस कह रही हैं, ठीक है। अब यहाँ पर टेन का कोड क्या है इसको हम लोग देख लेते हैं, ठीक है। देखिए टेन का कोड क्या होगा, तो यहाँ पर टेन लिख लीजिए और टेन के लिए देखिए टी फोर होगा ट्वेंटी लिख लीजिए, ई होगा आपका फाइव वो भी लिख लीजिए, एन होगा फोर्टीन वो भी लिख लीजिए और इन सबको प्लस कर लीजिए। तो ट्वेंटी और फाइव प्लस करेंगे तो ट्वेंटी फाइव हो जाएगा, ट्वेंटी फाइव और फोर्टीन प्लस कर लीजिए तो ट्वेंटी फाइव और फोर नाइनटीन, ट्वेंटी नाइन और थ्री, थर्टी नाइन आंसर यहाँ पर होगा, है ना। लेकिन पिछले वाले हेन वाले क्वेश्चन में ये ध्यान रखना पड़ेगा, देखिए बहुत बच्चे जल्दबाजी करेंगे और तुरंत थर्टी नाइन पर टिक लगा देंगे और ऑप्शन टिक करके चले आएंगे और फिर कहेंगे क्वेश्चन हमारा ये तो रॉन्ग कैसे हो गया, है ना। तो पहले पूरी चीज़ समझ लीजिए, थर्टी नाइन तो आंसर आ रहा है और ऑप्शन में भी दिया गया है, लेकिन इसका मतलब नहीं कि आंसर हमारा थर्टी नाइन है, क्योंकि पिछला जो क्वेश्चन, ये जो इस हेन वाले क्वेश्चन में कहा गया था, हेन में ये कहा गया था कि हेन की वैल्यू ट्वेंटी सेवन आ रही थी, उसमें थ्री और प्लस किए गए थे। तो आपको भी क्या करना है कि जो टेन का कोड कह रहा है उसमें थर्टी नाइन तो आ गया, उसमें आप थ्री और प्लस कर दीजिए, तो थर्टी नाइन में थ्री प्लस करेंगे तो आंसर हमारा क्या हो जाएगा, forty two. Forty two is the right answer और option D is the correct answer.
ध्यान रखिएगा सी आंसर बिल्कुल नहीं है, क्योंकि 39 तो टोटल आ रहा है, लेकिन इस क्वेश्चन में क्या किया गया, जितना भी टोटल आया है उसमें 3 और प्लस किया गया है। तो आपको भी जैसे हेन का कोड में हमने 3 प्लस किया हुआ था, उसी तरह आपको 10 कोड में भी आपको इसी तरह 3 प्लस करना है। तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा 42, that is a right answer. तो आई होप ये क्वेश्चन नंबर आपको थर्ड क्लियर हो गए होंगे, कोई डाउट्स भी नहीं होंगे, और थोड़ा सा डिफिकल्ट जरूर था, आपको बहुत ध्यान से समझना होगा। सभी क्वेश्चन पढ़ते चलिए, reasoning यही कहती है, थोड़े थोड़े हम आपको डिफिकल्ट क्वेश्चन पढ़ाने वाले हैं, तो आप सभी क्वेश्चन बहुत अच्छे से कवर करते चलिए, ठीक है। साथ में सामान्य हिंदी की भी हमने क्लासेस स्टार्ट कर दी, जो कि वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है सभी एग्जामिनेशंस के लिए, जहाँ पर आपकी हिंदी पूछी जाती है। तो आप हिंदी के भी वीडियोस मेरे आप देख सकते हैं, नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट की लिंक मिल जाएगी, वहाँ से आप सभी वीडियो पढ़ भी सकते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर यहाँ पर फोर्थ क्या कह रहे हैं, देखिए ए की वैल्यू 1 दी गई है, फाइन की वैल्यू 12 है, तो आपको बतानी बॉल की वैल्यू क्या होगी, यानी बॉल का क्या कोड होगा। तो पहले हम लोग देख लेते हैं कि ए की वैल्यू तो 1 होता है ही, चलिए चलिए ठीक है। इसके फैन का कोड देखते हैं कि कैसे यहाँ पर 12 लिखा गया है। तो आप पहले फैन का कोड देख लीजिए। तो फैन की वैल्यू क्या होगी, तो यहाँ पर देखिए फैन की वैल्यू क्या होगी, फैन की वैल्यू है यहाँ पे एफ होगा आपका 6 नंबर पे, ए होगा आपका 1 नंबर पे, और एन है आपका 14 नंबर पे। तो देखिए यहाँ तो वैल्यू वही 12 आ रही है, इसका मतलब यहीं से पता चल रहा है कि वैल्यू जो है आपका देखिए 14 नहीं हो गया, इसका मतलब ये नंबर बैक की हो जाएगा, यानी पीछे की ओर जाएगा। तो पहले तो आप प्लस कर लीजिए, 6 1 प्लस करेंगे 7, 7 में 14 प्लस करेंगे तो आंसर क्या हो जाएगा भाई 21। ये देखिए यहाँ पे आंसर क्या हो रहा है 21 हो रहा है। ध्यान से समझिए क्वेश्चंस पे, यहाँ पे आंसर क्या हो रहा है 21। तो एफ की वैल्यू 6 है, ए की वैल्यू 1 है और एन की वैल्यू क्या दी गई है 14, और 14 में ये क्या है देखिए टोटल हमने सबको प्लस किया तो आंसर हमको क्या मिल गया 21। और 21 तो चलिए ठीक है, लेकिन आंसर यहाँ पर आ रहा है 12। अब देखिए भाई अगर हम आगे की ओर होता नंबर से आगे की ओर नंबर कोई लिखे हो जैसे 25 आंसर इसका आता या 28 आता, तो इसका मतलब है कि जो हमारा प्लस करने पे नंबर आया हुआ है इससे हमें प्लस करके लिखना है। लेकिन यहाँ पर क्या हो रहा है माइनस करके आंसर हो रहा है, तो क्या आंसर हो रहा है रियल में कि नहीं हो रहा है, बहुत ध्यान से क्वेश्चन को पढ़िए। तो 21 में क्या है, अगर हम 9 माइनस कर दें, अभी आप चेक भी करिए देखिएगा, अभी ये भी नहीं हो सकता शायद, अब मैंने तो भाई मुझे तो मालूम ही है, अब आप देखिए कैसे होगा। 21 में 9 माइनस करेंगे तो आंसर क्या मिल जाएगा 12। अभी आप पहले समझते चलिए क्या हो रहा है क्वेश्चंस पे, ठीक है।
ठीक, अब देखिए 21 में 9 माइनस कर रहे हैं तो आंसर क्या मिल रहा है, 12। तो ये तो अभी मुझे याद है कि भाई 9 माइनस करना है, ठीक है। अभी हम देखते हैं क्या हो रहा है। तो अब आप एक बात हमारी नोट कर लीजिए, ये एफ ए एन को फाइन का जब हमने टोटल किया है तो 21 आया था, ठीक है, और इसमें हमने 9 माइनस किया है तो आंसर हमें क्या मिल रहा है, 12। तो क्या हो रहा है रियल में कि नहीं हो रहा है, ठीक है, इसको हम लोग देखते हैं। अब हम बाल की वैल्यू देख लेते हैं, जो बाल की वैल्यू कहेगी तो बाल में क्या होगा, देखिए बी की बी फॉर होगा one, sorry B for two, A for आपका 1 हो जाएगा, और एल किस नंबर पे आता है, तो एल आता है आपका 12 नंबर पे। एल क्या होता है, 12 नंबर पे आता है। अब आप इसको क्या करिए, प्लस करिए, तो 12 और 12 प्लस करेंगे 24, 24 1 25 और 25 और 2 यहाँ प्लस करेंगे तो 27। यहाँ पे आंसर हमें क्या मिल रहा है, 27। तो देखिए 12 12 टू 24, 24 1 25 और 25 टू 27। आपको थिंक सोचकर तुरंत प्लस करना भी आना चाहिए। नंबर देखिए और तुरंत उसका आंसर आप हमें बताइए। तो इसका देखिए आंसर क्या हुआ, यहाँ पर आंसर, आंसर हुआ हमारा 27। तो 27 तो भैया ऑप्शन में भी है, ये देखिए तुरंत बच्चे टिक करेंगे चले आएंगे, बाद में कहेंगे सर जी हमारा तो क्वेश्चन रॉन्ग हो गया। अरे भैया पूरा क्वेश्चन भी तो करिए। 27 तो चलिए आंसर आया हुआ है, लेकिन जो पहला एफ ए एन फाइन क्वेश्चन में कहा गया था कि जितना भी टोटल आएगा उसमें 9 माइनस करना है, तो हम भी यहाँ पर क्या करेंगे, 9 माइनस करेंगे। तो 27 में आप 9 माइनस करिए, क्या आंसर मिलेगा हमें, हमें आंसर मिल जाएगा 18, 18 आंसर आएगा। जैसे हमने फाइन में किया है 21 में 9 माइनस किया तो 12 आंसर मिल गया है, उसी तरह से बॉल की वैल्यू को प्लस किए तो 27 आया हुआ है, उसमें हमने 9 माइनस किया हुआ है तो आंसर हमें क्या मिला है, 18। तो 18 क्या ऑप्शन में है या नहीं है, तो भैया 18 तो ऑप्शन में है ही नहीं। तो बस आपको इसी बात का ध्यान रखना है कि यहाँ पर क्वेश्चन में क्या हो रहा है, क्वेश्चन में क्या हो रहा है इसका आप ज़रूर ध्यान दीजिए, है ना। यहाँ पे क्वेश्चन पे क्या हो रहा है इसका आप ध्यान दीजिए कि यहाँ पर क्वेश्चन पे कर क्या रहे हैं। तो देखिए यहाँ पे बात अब समझने वाली है। अब यहाँ पर 18 भी आंसर हमारा नहीं आ रहा है, तो थोड़ा सा यहाँ पर आप दिमाग लगाइए और हम आपको बताने वाले कि इसमें हुआ क्या है। देखिए इसका आंसर आया था 21, अगर 21 के नंबर को उल्टा कर दिया जाए अपोजिट, तो देखिए ये आंसर हो जाएगा 12। तो देखिए 12 आ गया। भाई हमें तो मालूम है आके आंसर इसमें कैसे होगा, आपको समझना चाहिए। और बॉल का आंसर आया था 72, सॉरी बॉल का आंसर क्या आया था, 72 आया था, सॉरी सॉरी 72 नहीं, यहाँ बॉल का आंसर आया था 27। बॉल का आंसर क्या आया था, 27। यही सब आपको याद रखना बहुत ज़रूरी है। तो 27 के नंबर को भी हम अपोजिट कर देंगे तो आंसर हमारा क्या हो जाएगा, 72। 72 is option C is a right answer. तो इस तरह के क्वेश्चंस आपके एग्जामिनेशन में आते हैं। बहुत बच्चे को भी कंफ्यूजन होती है, कैसे हुआ सर, कैसे हमने किया सर, हमने प्लस तो बहुत अच्छे से किया हुआ था, आंसर हमारा क्यों रॉन्ग हो गया। तो आपको इन सभी बातों का बहुत ध्यान रखना है कि उस नंबर के साथ क्या हो रहा है।
आपको प्लस करके तो नंबर दे दिए जाएंगे, लेकिन उसके बाद क्या हो रहा है, प्लस हो रहा है, माइनस हो रहा है, कि नंबर अपोजिट किए जा रहे हैं, कि मल्टीप्लाई किए जा रहे हैं, कि डिवाइड हो रहा है, ये सब बातें आपको बहुत ध्यान रखने की ज़रूरत है। तो यहाँ पर ध्यान रखिए ट्वेल्व को हमने यहाँ पर देखिए आया तो हमारा आंसर ट्वेल्व, तो हमारा देखिए फाइव प्लस करने पे ट्वेंटी वन बना, इसके नंबर को अपोजिट कर दिए तो ट्वेल्व हो गया है, ठीक है। अब बॉल का आंसर हुआ ट्वेंटी सेवन, इसके नंबर को अपोजिट किया seventy two, that is a right answer. देखिए हमारी बातें सब लोग बच्चे बहुत ध्यान से सुना करिए, वीडियो बिल्कुल स्किप मत किया करिए। बहुत बच्चे स्किप करते हैं, बीच की जो भी बातें हम आपको समझाते बताते हो तो बिल्कुल ध्यान ही नहीं देते, बस आंसर डायरेक्ट देख लेंगे आंसर इसमें क्या हुआ, बस वही बता देंगे। अब बाद में क्वेश्चन अगर एग्जामिनेशन में आ गए या पूछे गए या आपको टुडेज क्वेश्चन में आंसर दिए जाएंगे तो भी बच्चों को आते ही नहीं है। तो पूरा वीडियो देखिए, इससे सभी क्वेश्चन आपके क्लियर हो जाए। चलिए कि वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है, थोड़ा सा वीडियो लॉन्ग हो रहा है तो बहुत ध्यान से पढ़ें और समझते चलिए क्वेश्चन में हुआ क्या है। यहाँ पर देखिए I इक्वल टू नाइन दिया गया है, I C equal to thirty four लिखा गया है। आपसे क्वेश्चन पूछ रहा है जे यू जी का क्या कोड होगा, तो I इक्वल टू नाइन है तो नाइन तो चलिए नोट कर लीजिए आप, ठीक है। इसके बाद देखिए आई सी ई का कोड हम लोग पहले देखते हैं क्या होता है। आई होगा देखिए नाइन नंबर पे, सी आपका लिखा हुआ थ्री नंबर पे और ई की कोड क्या होता है फिफ्थ नंबर पे। तो आप इनको पहले प्लस कर लीजिए, तो नाइन और थ्री प्लस करेंगे तो देखिए ट्वेल्व हो गया, और ट्वेल्व और फाइव प्लस करिए, ट्वेल्व और फाइव प्लस करेंगे तो यहाँ पे आंसर क्या मिल गया हमें, सेवनटीन, सेवनटीन आंसर हो गया, है ना। तो नाइन और थ्री प्लस करेंगे तो ट्वेल्व, और ट्वेल्व और फाइव प्लस करेंगे तो क्या आंसर हो जाएगा हमारा सेवनटीन। तो सेवनटीन तो देखिए आंसर आया है, लेकिन यहाँ पर तो भैया हमसे कह रहा है कि आईसी की वैल्यू है क्या थर्टी फोर, और यहाँ हमें दे रहा है सेवनटीन, है ना। तो देखिए दो बातें, एक तो सेवनटीन में तो प्लस कर दीजिए तब भी हमको थर्टी फोर मिल जाएगा, लेकिन इस क्वेश्चन में प्लस करके नहीं हुआ है। सेवनटीन की कभी कभी टेबल पे थोड़ा ध्यान दीजिए, शायद इसका नंबर पे हो रहा है। तो सेवनटीन की अगर हम सेवनटीन टूज़ा पढ़ते हैं तो आंसर हमें क्या मिल जाएगा थर्टी फोर। तो यहाँ पर हमने मल्टीप्लिकेशन करके क्वेश्चन किया हुआ है, तो इस पर आप जरूर ध्यान दीजिए। जितना भी नंबर आएगा उसमें आपको शायद टेबल पढ़ के नंबर अगर मिल रहे हो तो आप टेबल पढ़ के नंबर जरूर कर लीजिएगा, ठीक है। सेवनटीन टू जा थर्टी फोर, और अगर आगे पीछे नंबर हो तो फिर शायद प्लस करके हो सकता है, तो फिर प्लस कर लीजिएगा। यहाँ पे सेवनटीन टू जा thirty four, that is a answer. चलिए यहाँ पे देखिए आगे क्या आ गया, जे यू जी का क्या कोड होगा, तो भाई जे यू जी का निकाल लेते हैं। तो जे आपका आएगा टेन नंबर पे, आई जे, आई का आई आपका नाइन नंबर पे है, जे हो गया तो टेन नंबर पे हो जाएगा। यू आपका किस नंबर पे आएगा, तो इसको आप थोड़ा सा ध्यान दीजिए कि यू किस नंबर पे है, तो आप लोग काउंट कर लीजिए। मैंने पिछले भी पढ़ा है, टी आपका आता है ट्वेंटी नंबर पे, तो यू हो जाएगा, टी के बाद यू आता है ट्वेंटी वन। इस तरह थोड़े नंबर याद कर लीजिए, अगर बीच बीच के नंबर याद कर लेंगे तो हमें आसानी हो जाती है निकालने में। जैसे आई नाइन नंबर पे आया तो जे क्या होगा भाई टेन नंबर पे हो जाएगा, ठीक है। यू आपका देखिए हुआ, जैसे टी हमने याद किया कि टी आपका ट्वेंटी नंबर पे होता है तो यू तुरंत आएगा तो ट्वेंटी वन हो जाएगा, है ना। इसके बाद जी आपका क्या किस नंबर पे होगा, तो जी को भी आप इसी तरह याद कर सकते हैं। जैसे आपका एच आता है एट नंबर पे, उसके पहले आप याद, याद कर लीजिए कि जी आपका किस नंबर पे आएगा, सेवन। जैसे अभी याद कर चुके हैं कि एफ आता है सिक्स नंबर पे, एफ के बाद जी आता है तो सेवन नंबर पे हो जाएगा, ठीक है। इन सभी को प्लस कर लीजिए, टेन और ट्वेंटी वन प्लस करेंगे तो थर्टी वन, और थर्टी वन और सेवन प्लस करेंगे तो आंसर हमारा क्या हो जाएगा, थर्टी एट, ठीक है। आंसर हमारा यहाँ पे क्या हो जाएगा, आप सबको प्लस कर लीजिए तो आंसर हमारा हो जाएगा थर्टी एट। ट्वेंटी और टेन प्लस करेंगे थर्टी वन और सेवन प्लस करेंगे तो थर्टी एट हमारा आंसर हो जाएगा। तो थर्टी वन तो आंसर ऑप्शन में भी है, देखिए ऑप्शन ए सही, बहुत बच्चे और टिक करके चले आएंगे तुरंत फिर रॉन्ग भी हो जाएगा। भाई पिछले क्वेश्चन को भी तो देखिए, यहाँ पर आइस की वैल्यू सेवनटीन आई हुई थी और उसका हमने क्या किया था, सेवनटीन टू ज़ा थर्टी फोर, यानी टू टाइम टेबल पढ़े थे तब हमारा आंसर थर्टी फोर हुआ था। तो आपको भी यही करना है, जो आंसर थर्टी एट आएगा उसमें आप टू टाइम टेबल पढ़ लीजिए, टू एट ज़ा सिक्सटीन सिक्स कैरी वन और टू थ्री ज़ा सिक्स वन सेवन, तो seventy six option D is a right answer. D बिल्कुल भी नहीं होगा, बहुत बच्चे गलती करते हैं, इसलिए आप ये जरूर ध्यान रखिए कि कौन से नंबर पे किस टेबल पे आंसर हमारा आएगा, ठीक है। तो आई होप ये क्वेश्चंस आपको क्लियर हो गए होंगे, कोई डाउट्स भी नहीं होंगे, बिल्कुल ईजिली थे। थोड़ा सा क्वेश्चन नंबर फोर्थ और फिफ्थ डिफिकल्ट था तो इसको आपको समझना चाहिए, ठीक है। ये वीडियो का आज ये टू डेज क्वेश्चन में हमने आंसर लेके आए, क्वेश्चन लेकर आए। आपका इसके क्वेश्चन है और इसके फोर ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें आप बताइए कि इस क्वेश्चन का क्या आंसर होगा। सभी बच्चे कमेंट बॉक्स में जरूर आंसर दीजिए, जिससे पता चल सके कि हमारे पढ़ाए हुए सभी क्वेश्चन बच्चों को समझ में आ रहे हैं। और कोई प्रॉब्लम डाउट्स हो या किसी और टाइप के क्वेश्चन पूछने हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर लिख सकते हैं। आई होप ये क्वेश्चन सभी क्लियर हो गए होंगे। वीडियो पसंद आए लाइक तो उसे लाइक जरूर करिए, शेयर करिए, चैनल पर नए हो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, टेलीग्राम ज्वाइन करना बिल्कुल मत भूलिए, टेलीग्राम जरूर ज्वाइन कर लीजिए जिससे आपको हम इन सभी क्वेश्चन की PDF आपको हम प्रोवाइड कर सकें। और मेरे टेलीग्राम पर सभी रिलेटेड ऑल सब्जेक्ट की क्विज भी पढ़ाई जाती है जो कि सभी बच्चे आप कवर कर सकते हैं। तो आई होप ये सभी क्वेश्चंस क्लियर करें, देखें और इस तरह के सभी वीडियो भी आप हमारे चैनल पर पढ़ सकते हैं बिल्कुल फ्री, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, कोई डाउट्स नहीं होगी। जो भी क्वेश्चंस पर कोई डाउट्स हो तो आप नीचे कमेंट बॉक्स पे लिख सकते हैं। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Thanks for watching this video.